हलो और वेलकम तो राच्री फूद। मैं रूची भरानी आज आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही पॉपिलर चॉकलिट स्प्रेंट जो बच्चे और बड़े दोनों को बहुत ही जादा पसंद है वो है होममेड न्युटेला जिसके लिए यहां मैंने लिये हुए है एक कप हेजलनट और अब इसे रोस्ट कर लेते हैं यह स्किन हेजलनट है और अब हम इसे मीडियम आज पे रोस्ट कर लेंगे इसे कम से कम 2-3 मिनिट तक रोस्ट कर लें इसे हम रोस्ट इसलिए करते हैं ताकि यह थोड़े कड़क हो जाए और पीसने में आसानी हो जाए और रोस्टिंग पे इसका एक जो नटी फ्लेवर है वो भी काफी एन्हांस हो जाता है और अब यह रोस्ट हो चुके हैं ग्यास बन करके हम इसे थोड़ा थंडा कर लेते हैं 10 मिनिट हो चुके हैं और हमारे हेजलनुट बिल्कुल थंडे हो चुके हैं और अब हम इसे पीसेंगे इसे चेक कर लेते हैं यह बिल्कुल बारिक पिस चुका है और अब हम इसमें बाकी की चीज़े आड़ कर लेते हैं जो है 2 टेबल स्पून कोको पाउडर मैंने अन्स्वीटन कोको पाउडर लिया है 3-4 कप कास्टर शुगर या पाउडर्ड शुगर एक बड़ी चुटकी नमक 1 टी स्पून वेनिला एसेंस 1-2 कप आउड अब वेजटेबल भी ले सकते हैं या तो फिर कोकोनेट आउड भी ले सकते हैं इसे हलका सा हम स्टर कर लेंगे और अब हम इसे तीस लेते हैं इसे चेक कर लेते हैं और यह मेरा स्मूध नूटेला का पेस तयार है अगर आपका पेस बहुत जादा ड्राइ है तो आप ओल की कौंटिटी इसमें बढ़ा सकते हैं या तो इसमें 2-3 चमच दूट डाल सकते हैं पर अगर आप दूट डालते हैं, तो आपको इसे 2 या 3 दिन में consume करना पड़ेगा. या तो फिर ये फ्रिज में आराम से 6-8 दिन भाएगा. और ये आपका preservative free homemade न्युटेला तयार है. आप इसे fresh fruits, toast, grapes या कोई भी cake based या कोई भी dessert में आप यूज़ कर सकते हैं. तो इसे जरूर ट्राय करें और हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें. See you next time. Bye Bye.